हाय एवरीवन, नमस्ते, welcome back to my channel. तो आज मैं एक अपडेटेड रिव्यू करने वाली हूँ L'Oreal Paris crystal micro essence का, और इसके बारे में मैं एक डिटेल रिव्यू ऑलरेडी कर चुकी हूँ अपने चैनल पर। तो वहाँ पर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करा है कि ये प्रोडक्ट आपके लिए अच्छा क्यों है। तो अभी ना फ़िलहाल मैं इसे तीन साढ़े तीन महीने यूज़ कर चुकी हूँ, तो आप देख सकते हैं इतना प्रोडक्ट ये यूज़ हो गया है। मैंने इसे अराउंड मिड मार्च या फिर अप्रैल से स्टार्ट करा था, तो around three three and half months हो गए, तो इतना प्रोडक्ट ये यूज़ हो गया है। तो छः महीने में अराउंड इतना हो जाएगा और नौ महीने में फिर इतना, तो आपके तकरीबन नौ से दस महीने ये प्रोडक्ट आराम से चल सकता है अगर आपकी स्किन टाइप मेरी जैसी है, oily, acne prone, sensitive skin है, क्योंकि आपको ये दिन में दो बार यूज़ करना है, तीन से चार ड्रॉप्स लगते हैं, वो सफिशिएंट होते हैं आपकी skincare के लिए। और मैं सिर्फ दो ही प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही थी, अपना फेस वॉश करा मैंने, ठीक है, सुबह में फेस वॉश और फिर ये मैंने यूज़ करा, और फिर रात में फेस वॉश सोने से पहले और ये प्रोडक्ट यूज़ करा। तो सिर्फ दो प्रोडक्ट्स रिक्वायर्ड होते हैं। मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा कि मुझे टोनर की ज़रूरत है या मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है या कोई सीरम लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि यही प्रोडक्ट मेरे लिए सफिशिएंट था। और मेरे पास ना ऐसे बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि मेरी ऐसी स्किन टाइप है, ऑयली है या ड्राई है, एक्ने प्रोन है, सेंसिटिव है। तो देखिए सभी स्किन टाइप वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। इसकी सबसे बेस्ट चीज़ यही है क्योंकि जो इसका टेक्सचर है ना इतना वाटरी है और यह आपके स्किन को हाइड्रेशन भी देगा और स्किन को ना स्टिकी ग्रीसी भी नहीं बनाएगा। चिपचिपी हो जाती है ना, क्योंकि वैसे ही समर्स है तो ऑयली स्किन वाले मॉइस्चराइज़र अवॉइड करते हैं, पर ड्राई स्किन वालों को तो मॉइस्चराइज़र चाहिए होता है, तो उनके लिए इसमें हाइड्रेशन भी है। और ये जो इसकी कंसिस्टेंसी आप देखेंगे ना तो इतनी ज़्यादा लिक्विडी वाटरी कंसिस्टेंसी है, आप देखो तो ये बहुत अच्छे से आपके स्किन में ये एब्जॉर्ब हो जाता है। आप जब इसे अपने फेस पर यूज़ करेंगे ना तो बस dab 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 करना है और ये thirty to forty five seconds में आपके स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और ये स्किन के टेन लेयर्स तक पेनिट्रेट होता है, आपके स्किन में जाएगा, उसको रिपेयर करेगा, आपकी जैसे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, फाइन लाइंस, और आपकी स्किन में कोलेजन भी प्रोड्यूस करेगा। तो बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं। और इसकी फ्रेग्रेंस भी ना मतलब बहुत माइल्ड है, काफ़ी अच्छी है। तो जिन लोगों की सेंसिटिव नोज़ है या साइनस की जिनको प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसे स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस रहती है ना तो उससे छींक काफ़ी आने लगती है, एलर्जी हो जाती है। तो फ्रेग्रेंस भी इसकी बहुत अच्छी है, सभी लोग इसको ट्राई कर सकते हैं। और मेरे पास ये जो बॉटल है this is one thirty M L और इसमें डिफरेंट साइजेस भी आते हैं। तो सबसे छोटा वाला आपको टू नाइन्टी नाइन का मिल जाएगा। तो आप पहले छोटा बॉटल ट्राई कर सकते हैं कि आपको सूट करता है कि नहीं, आपको कैसे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। मेरे ख्याल से तो अच्छे रिजल्ट्स ही मिलेंगे क्योंकि ये सबको सूट करता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इतने सारे प्रोडक्ट्स ही यूज़ नहीं करने पड़ेंगे। आपका यहाँ पे टोनर हट गया, मॉइस्चराइज़र हट गया, सीरम नहीं लगाना पड़ेगा, सिर्फ दो प्रोडक्ट्स यूज़ करिए। और वैसे ही घर पर रहना है अभी तो, तो बहुत अच्छा रहेगा, आप इसको ट्राई करिए। फेस वॉश के बाद इसको आप यूज़ कर सकते हैं सुबह और शाम में। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं इस प्रोडक्ट को कैसे यूज़ करती हूँ। तो देखिए सबसे पहले तो आप फेस वॉश कर लीजिए और आप एयर ड्राई होने दीजिए। जो भी पानी है ना तो आप एयर ड्राई होने दीजिए, मैं तो ऐसे यूज़ करती हूँ, या फिर आप पैड ड्राई भी कर सकते हैं टाल से।
और उसके बाद
तो आपको इसके कुछ ड्रॉप्स अपने पाम्स पे लेने हैं और डायरेक्टली आप इसे अपने फेस और नेक पर लगा सकते हैं। डैब डैब मोशन में आपको किसी कॉटन पैड को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है और कुछ सेकंड्स के बाद ये एब्जॉर्ब हो जाएगा अच्छे से आपकी स्किन में। और मैंने इसे तीन महीने यूज़ करा है, मुझे डिफरेंस दिखा है अपनी स्किन में, स्किन काफ़ी बेटर हो गई है।
और देखिए मेरी तो ऑयली स्किन है तो मैंने आपको बताया कि मुझे कुछ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है जब मैं फेस वॉश और ये L'Oreal Paris crystal micro essence apply कर लेती हूँ। पर इस पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि अगर आपको मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत हो तो आप लगा सकते हैं, बिकॉज ड्राई स्किन के साथ शायद मुझे लग रहा है कि उनके साथ ऐसा हो सकता है। मेरी तो ड्राई स्किन है नहीं तो मैं नहीं बता सकती, पर जिनकी ड्राई स्किन है तो हो सकता है उन्हें थोड़ा मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना पड़े इसको यूज़ करने के बाद। और सनस्क्रीन भी अगर आपको अप्लाई करना है, अगर जैसे आप बाहर जा रहे हैं तो आप पहले इसको यूज़ कर लीजिए, उसके ऊपर आप सनस्क्रीन अप्लाई कर सकते हैं। तो यही था मेरा updated review L'Oreal Paris crystal micro essence का, और आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके परचेज लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर रही हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी so make sure to like and share. और अगर आपको कुछ पूछना होगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और आप मेरे सोशल मीडिया पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, उन सबके भी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होंगे। तो अब मैं जाती हूँ, जल्दी मिलती हूँ आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।